उत्तर प्रदेश सरकार में पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री Jaiveer Singh ने कहा कि उत्तर प्रदेश की जो विरासत है उसको और आगे बढ़ाने का काम किया जाएगा। साथ ही मुलायम सिंह परिवार में चल रहे घमासान को लेकर बोले कि एक बात तो सही है कि मुलायम सिंह परिवार में सब कुछ ठीक ठाक नहीं है। यूपी के कैबिनेट मंत्री ठाकुर Jaiveer Singh से बातचीत की हमारी संवाददाता ममता चतुर्वेदी ने। क्या कुछ उन्होंने इस दौरान कहा, सुनिए।
हमारे साथ मौजूद हैं उत्तर प्रदेश के कैबिनेट मंत्री Jaiveer Singh जी। अगर यूपी की बात करें, धार्मिक और सांस्कृतिक तौर पर पूरे हिंदुस्तान में यूपी को जो मुकाम हासिल होना चाहिए था, देखा वो आज तक मिला नहीं है। आपकी अगर बात करें, जो मंत्रालय है आपके पास, सौ दिन का एजेंडा क्या होगा आपका?
तो पहले तो आपको भारतीय नववर्ष की बहुत बहुत बधाई। दूसरा कि उत्तर प्रदेश राज्य की अपार संभावनाओं पर पिछली सरकारों में कोई ध्यान नहीं दिया गया। ध्यान देते भी कैसे, कानून का राज नहीं था, लोगों में सुरक्षा की भावना जागृत नहीं हो पाई। पर्यटकों को लगता है कि उत्तर प्रदेश में हमारी जान जोखिम में है। बड़े बड़े तीर्थ स्थान, ऐतिहासिक स्थल होते हुए भी विदेशी या देशी पर्यटक उत्तर प्रदेश की ओर मुखातिब नहीं हो पाया। आज उत्तर प्रदेश में दो हज़ार सत्रह में योगी जी के नेतृत्व में सरकार बनने के बाद इन पाँच साल के पिछले कार्यकाल में जिस तरीके से कानून का राज स्थापित हुआ, लोगों को अपने जीवन की और संपत्ति की सुरक्षा की भावना जागृत हुई, उसी का परिणाम है कि आज उत्तर प्रदेश में पर्यटकों का भी विस्तार होगा और ऐतिहासिक रूप से हम लोग आगे बढ़ेंगे। और ये भी हमें खुशी है कि काशी हो, अयोध्या हो, मथुरा हो, इन जगहों पर पर्यटक को विकसित करने के लिए उन बेसिक जो रिक्वायरमेंट्स यात्रियों के लिए, हमारे पर्यटकों के लिए होते हैं, उनको बढ़ावा देने के लिए बहुत कुछ हुआ है। लेकिन योगी वन के कार्यों को और आगे बढ़ाने के लिए प्रतिस्पर्धात्मक रूप से हम लोग बहुत आगे जाएंगे। हम लोग इन कार्यों को सौ दिन की एक कार्य योजना बना रहे हैं, जिसमें जो पर्यटक के रूप में हमारे विभाग की ऐसी चीज़ें जिनका उपयोग नहीं हो पा रहा, जिन मार्गों पर हम लोग काम नहीं कर पाए, जिन चीज़ों को हम लोगों को बहुत कुछ सुधार करने के लिए उसको चिन्हित करके हम लोग उसको ट्रिपल पी में ले जाएं, उसको एक्टिवेट करें, उसको इस तरह का हम बनाएंगे कि प्रथम वरीयता, चाहे वो हमारा विदेशी सैलानी आए या देश का अपना कोई नागरिक घूमने निकले, तो पहली वरीयता उसकी उत्तर प्रदेश होगा, ये हम आश्वस्त करते हैं।
इसके साथ ही नवरात्रि के मौके पर उत्तर प्रदेश सरकार ने एंटी रोमियो स्क्वाड की भी शुरुआत कर दी है, तो क्या आपको लगता है कि इससे कानून व्यवस्था और बेहतर होगा और खासतौर पे महिलाएं, लड़कियां और भी महफूज होकर घूम सकेंगी, खासतौर पे पर्यटन स्थल पर जा सकेंगी?
देखिए, उत्तर प्रदेश की महिलाओं का व्यापक जन ऐतिहासिक रूप से हमें मिला है। वो साबित करता है कि आदरणीय योगी जी के पिछले पाँच साल में जिस तरीके से महिलाओं का सम्मान, सुरक्षा देने का काम किया, उसी के परिणाम तो आगे बढ़ चढ़ के महिलाओं ने हम लोगों को समर्थन दिया। मैं उनका आभार प्रकट करता हूँ।
महिलाओं की सुरक्षा के लिए और आम जन की सुरक्षा के लिए एंटी रोमियो हो या तमाम वो स्कीम्स जो चल रही थी उनको सुदृढ़ रूप से हमारे बुलडोजर वाले बाबा जी लागू करेंगे। और बुलडोजर चुनाव में भी कहा गया कि बुलडोजर हमारा आराम नहीं कर रहा, मरम्मत कर रहा है। हम किसी भी कीमत पर अपराधियों को, अवैध ज़मीनों पर कब्जा करने वाले को, एंटी सोशल एलिमेंट को, अराजक तत्वों को, भू माफियाओं को बख्शेंगे नहीं, वह कितना ही बड़ा प्रभावशाली हो। और उसी का परिणाम है कि आम जन का विश्वास और समर्थन भारतीय जनता पार्टी और योगी सरकार को मिला है और मिल रहा है।
एक आखिरी सवाल, आप मुलायम सिंह यादव के गढ़ से आते हैं, मैनपुरी से। ऐसा कहा जा रहा है आजकल मुलायम परिवार में सब कुछ ठीक नहीं, चाचा भतीजे से नाराज हैं। क्या आने वाले समय में शिवपाल सिंह यादव बीजेपी के साथ होंगे?
देखिए, मैं ये एक चीज़ हम आपको बता सकते हैं कि खास रूप से औरैया, इटावा, मैनपुरी, फिरोजाबाद, फर्रुखाबाद, एटा, ये एक पॉकेट है जिसको समाजवादी पार्टी अपना गढ़ कहती है। और सौभाग्य से इसी बेल्ट से अकेला मैं मिनिस्टर बनाया गया हूँ। पहले भी इनके सगे रिश्तेदार और संबंधियों को हरा हरा के हम लोग हमेशा चुनाव जीतते रहे हैं। हम इतना कह सकते हैं कि जिसको ये किला कहते हैं वो किला आधा ध्वस्त हो चुका है। बचा खुचा किला समाजवादी पार्टी का दो हज़ार चौबीस में पूरी तरह नेस्त नाबूद करने का काम भारतीय जनता पार्टी कर लेगी। अब जहाँ तक उनके परिवार का मामला है उस पर हम लोग टिप्पणी इसलिए नहीं करेंगे, परिवार में कौन क्या कर रहा है नहीं कर रहा है उस पर मैं कोई टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा। लेकिन इतना कह सकता हूँ कि अंदरूनी जो खबरें हैं उससे सब कुछ ठीक नहीं है।
वक्त देने के लिए शुक्रिया। कैमरा पर्सन कमल के साथ ममता चतुर्वेदी, Jantantra tv, दिल्ली।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra T V and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए Jantantra tv ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।